सरकारी कार्यालों में आपको यदि आप से कोई सरकारी कर्मचारी या अधिकारी अपने कर्तव्य की पालना के एवज में रुपए या उपहर मांगता है तो विजिलेंस ब्यूरों में शिकायत दे सकते हैं ये शब्द आम लिखे मिलेंगे लेकिन सरकारी विभाग में किस तरह कर्मचारी गुंडागर्दी पहलाते हैं इसका जीता जाकता उधारन आज पानिपत के सामाने अस्पताल में देखने को मिला जहां पिछले तीन दिन से लगातार अपने हाथ का इलाज करवाने के लिए एक महिला चक्कर काट रही है लेकिन भीड जादा होने के चलते उनका नमबर नहीं आया आज फिर महिला लाइन में लगी थी तो उन्होंने अपनी समस्या महिला सुरक्षा कर्मी को बताई जिसका फायदा उठाकर महिला सुरक्षा कर्मी ने परची कटवाने की एवज में सो रुपए की मांगी आरोपो की माने तो पीडित महिला ने पैसे देने से मना किया तो सुरक्षा कर्मी ने उसे धका दे कर बाहर निकलने को कहा इस पर महिला ने हंगामा कर दिया मामले की भनक लगने के बाद पुरिस मौके पर पहुंचे और महिला को समझा कर मामला शांत किया लेकिन बड़ा बवाल ये है कि आखिर गरीब लोगों के लिए बनाए गए सरकारी अस्पताल में भी ऐसी घटनाए होंगी तो आखिर गरीब को इलाज मिलेगा कहा वही सीमो ने इस मामले में जाच करने की बात कहते हुए कहा कि अगर कोई कर्मचादी दोशी मिलेगा तो कारवाई की जाएगी तोड़ा सा एम तीन दिन सरो जा रही हूँ ओसपीतल में सरकारी में तो मना के नुका है हलो बनЕТसरीयन बोल दी मेड़म सरकारी ए उस्पिटल में सर्मेरे चोट लगी ङएए एक गाढ़ हेगी मैंनका मेरी पर्ची बनानन तरो बली सो और दे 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 तो मिनट में बनवा के लांगी तेरी परची मने 100 रुपए देने से मना करा क्या नाम बताता है ना पिंकी और दो जानी और खडी थी और जो मने मना करा तो दख्या मारने लगी आतम अध्म मैं जोर से बोल गी मैं सो रुपए लेकर परची बने इतनी के ते मेरे जिस चोट प बाल लिकर जा भी और फट यहां पुल सरकारी होस्पिटल में खड़ी में तो यह तर इस बत ले लेकर परची बनवावाँ लग लग हम कहां से लावेंगे रुपे हाथ में में बीपेल की फोटो कोपी ले रही अपने अधार काड ले रही ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे कि फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जेस फ्री और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें